हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम राज और आप देख रहे हैं Tech White. तो आज का टॉपिक है how to fix this blue screen error. आप अगर आप कोई लैपटॉप या डेस्कटॉप यूज़ कर रहे हैं और उसमें आपको ये Blue Screen Error आ रहा है बार बार या हर आधे एक घंटे में आ रहा है, तो कैसे इसको फिक्स करना है उसके ऊपर ये पूरी वीडियो है। मैं आपको अपने लैपटॉप पे सीधा डेमो दिखाता हूँ इसका। तो पहले आपको अपने लैपटॉप के अंदर जाना है, ओपन करना है, उसको बूट करना है। उसके बाद आपने जाना है सेटिंग्स के अंदर, उसके बाद आपने जाना है अपडेट एंड सिक्योरिटी के अंदर, उसके बाद लेफ्ट साइड पे जो रिकवरी का ऑप्शन है उस पर आपने क्लिक करना है। उसके बाद जो एडवांस सेटअप का ऑप्शन है उस पर आपने रीस्टार्ट नाउ पे क्लिक करना है। इससे क्या होगा कि आपका जो लैपटॉप है वो रिकवरी मोड में ओपन हो जाएगा। और उसके बाद हम इसमें जो Troubleshooting स्टेप है वो मैं बताऊंगा आपको कैसे कैसे करने हैं। तो ये विंडो खुलेगी आपकी, तो आपको पहले Troubleshoot पे जाना है, फिर एडवांस ऑप्शन पे जाना है, फिर कमांड प्रॉम्प्ट पे क्लिक कर देना है। ठीक है, इस तरह का विंडो खुलेगा आपको। तो हम पहले जो कमांड रन करेंगे उससे क्या होगा कि आपका जो हार्ड डिस्क है उसको ये रिपेयर करने लग जाएगा, जो भी हार्ड डिस्क का इशू होगा। तो आपने लिखना है उस पर check C H K D S K space, फिर डालना है स्लैश, फिर यहाँ पे लिखना है एफ, फिर स्पेस, फिर स्लैश आर, फिर डालना है सी कॉलम। ये कमांड लिखते ही जैसे आप टाइप करेंगे तो इसमें क्या होता है, फाइव स्टेजेस होती हैं। तो ये इसमें जो भी आपका हार्ड डिस्क का इशू रहेगा उसको ये रिपेयर कर देगा। मैं थोड़ी वीडियो फास्ट फॉरवर्ड कर रहा हूँ। फाइव स्टेजेस में रन होती हैं। तो इसमें क्या करता है, ये पूरी हार्ड डिस्क को रिपेयर कर देता है, जो भी एरर होते हैं उनको फिक्स कर देता है हार्ड डिस्क के अंदर। और इसके बाद अगर ये एक्टिविटी होने के बाद भी अगर अगर आप कोई वो इशू फेस कर रहे हो आप बार बार ब्लू स्क्रीन का, तो आपको लास्ट ऑप्शन यही रहता है कि आपको पूरे अपने लैपटॉप को रीसेट करना पड़ता है। तो मेरी एक्टिविटी ख़त्म हो चुकी है चेक डिस्क की, तो मैं इसको अब एग्जिट कर देता हूँ। ठीक है, फिर आप exit and continue with Windows 10 को क्लिक कर सकते हैं। और अगर उसके बावजूद भी आपको ये एरर आ रहा है तो मैं आपको एक ट्रिक और बताऊंगा। आपने यहीं आना है और आपने यहाँ पे जाके Troubleshoot के अंदर रीसेट दिस पीसी को क्लिक कर देना है। तो इससे क्या होगा कि हम अपने इस लैपटॉप को रीसेट कर देंगे। तो रीसेट करने में भी दो ऑप्शन होते हैं, एक में होता है कि रिमूव एवरीथिंग, और जो दूसरा ऑप्शन होता है उसमें आप कीप माई फाइल्स, इसमें जो भी आपका डेटा होगा वो सेफ रहेगा, खाली आपका जो लैपटॉप है वो पूरा रीसेट हो जाएगा। तो मैं ये चूज़ कर लेता हूँ और ये जो मेरा लैपटॉप है अब रीसेट होने के लिए स्टार्ट हो गया है रीसेट के लिए। तो ये जो रीसेट का है ये आपका लास्ट ऑप्शन है। अगर आप जो पहला ऑप्शन से आपकी हार्ड डिस्क का इशू सॉल्व नहीं होता है तो आपको ये ऑप्शन अप्लाई करना पड़ेगा, आपको अपने लैपटॉप को रीसेट करना पड़ेगा। उससे क्या होगा, पूरे हार्ड डिस्क रीसेट हो, हो जाएगी और आपका जो इशू है वो सॉल्व हो जाएगा। Thank you, thanks for watching Tech White, have a nice day.